First Byte की खबरें लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएँ। इस खबर के प्रायोजक है जैना ज्वेलर्स आबूलेन Meerut.
नमस्कार, मैं राहुल हुड्डा और आप देख रहे हैं First Byte dot TV. Uttar Pradesh में मरीजों को अस्पताल पहुँचाने वाली एंबुलेंस के कर्मचारियों का शोषण किया जा रहा है, जिसके चलते सभी कर्मचारी हड़ताल पर बैठ गए हैं। इसका एक नजारा महिला जिला अस्पताल Meerut में भी देखने को मिला। ऐसे में किसी को एंबुलेंस की आवश्यकता पड़ेगी तो कौन मरीजों को अस्पताल पहुंचाएगा? आपको बता दें कि 108, 102 व एएलएस को संचालित कर रही कंपनी जीवीके ईएमआरआई सभी कर्मचारियों का शारीरिक, मानसिक व आर्थिक रूप से शोषण कर रही है। कर्मचारियों ने इसके लिए कंपनी से कई बार बात की, लेकिन कंपनी अपनी मनमानी करने से बाज नहीं आ रही है। शोषण की जानकारी कर्मचारियों ने संबंधित अधिकारियों को भी दी, लेकिन कोई सकारात्मक परिणाम नहीं निकला। इसलिए सभी कर्मचारियों ने गुरुवार को Meerut के महिला जिला अस्पताल में अनिश्चितकालीन धरने पर बैठकर मुख्य चिकित्सा अधिकारी को उचित कार्रवाई करने की मांग की और साथ ही ये भी कहा कि अगर अब सुनवाई नहीं होती तो कल यानी शुक्रवार से एंबुलेंस का चक्का जाम कर दिया जाएगा। मतलब मरीज तड़पता रहेगा, एंबुलेंस नहीं पहुंचेगी। कर्मचारियों का कहना है कि कल तक हमारे धरने से हमारा काम प्रभावित नहीं होगा, लेकिन शुक्रवार दोपहर 12 बजे के बाद हमें मजबूरन एंबुलेंस का चक्का जाम करना पड़ेगा। यहाँ कर्मचारी समझदारी से काम ले रहे हैं, लेकिन सरकार को भी थोड़ी तो समझदारी दिखानी होगी। शायद एंबुलेंस कर्मचारियों को कोई गलत कदम ना उठाना पड़े, क्योंकि एंबुलेंस दौड़ती है तो जिंदगी भी दौड़ने लगती है। आइए जानते हैं क्या बता रहे हैं कर्मचारीगण।
मैं सुनील कुमार ठाकुर, यूनियन संगठन मंत्री। मैं गवर्नमेंट से इस बात की अपील करता हूँ कि ये ठेका परिषद ख़त्म किया जाए और जो वेतन गवर्नमेंट ने कंपनी के थ्रू दे रही है, वही हमें वेतन मिलना चाहिए। और जो हमारा ईएसआई बना हुआ है, आज तक आठ नौ साल से ईएसआई कट रहा है, उसके बारे में आज तक कोई हमें सुविधा नहीं मिल पाई ईएसआई की। ईएसआई कटता है और जो भी कंपनी हमेशा यही चाहती है कि हमारे हित में काम हो, हमेशा ये चाहती है कि फर्जी केस करके ईएमटी पायलट हमारा मतलब प्रोग्रेस बढ़ाएँ। जो भी है कि कंपनी अपने हित में काम करवाना चाहती है। हम तो गवर्नमेंट से ये बात कहते हैं कि जो गवर्नमेंट ने वेतन कंपनी से देने के लिए मांग करी है, वो वेतन हमें मिलना चाहिए। जैसे श्रम विभाग से हमारी कोई शर्तें रखी गई थी, उसमें जो वेतन रखा गया वो हमें मिलना चाहिए। बस ये हमारी मांगें हैं गवर्नमेंट से। धन्यवाद भाई।
जी, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम राजेश कुमार सांवरिया।
जी, जो ये धरने पर आप लोग बैठे हैं तो क्या है पूरा मामला, थोड़ा सा बताइए।
हम ये जो है जी वी के एम आर आई कंपनी है जो 108 102 ए एल एस गाड़ी का संचालन करती है। ये जो है एक इमरजेंसी सेवा है जिसको सरकार ने ठेके पे दे रखा है। ये ठेका प्रथा ख़त्म हो, पूर्ण रूप से राज्य कर्मचारी का दर्जा मिले। हम लोगों को समय पे वेतन नहीं मिल रहा है। पिछले छः महीने से जो है पीएफ हमारा जमा नहीं हो रहा है। हमारा ईएसआई जो है वो उससे किसी को कोई लाभ नहीं मिल रहा है। पैसा हमारा कंटिन्यू कट रहा है।
तो जो ये कंपनी है, जो भी जिनको टेंडर दिया जाता है सरकार की तरफ से आप लोगों को संचालित करने के लिए, और किस किस तरह से शोषण किया जा रहा है या किस किस तरह की परेशानी आप लोगों को उठानी पड़ रही है?
जी। ये कभी भी जो है समय पे सैलरी तो देती नहीं है। इसके अलावा जब इसका केस टारगेट कम हो जाता है तभी ये केस करो केस करो, फर्जी केस का दबाव बनाती है जो यहाँ पे अधिकारी होते हैं उनके प्रति। ड्यूटी हमारी आठ घंटे की है, बारह घंटे काम ले रही है। किसी को कोई वीकली ऑफ नहीं मिलता है, किसी को कोई होली, दिवाली, दशहरा, गांधी जयंती, दो अक्टूबर, फ़र्स्ट अप्रैल, किसी को कोई अवकाश नहीं मिलता है।
तो जो आप लोगों को ये समस्या इस खबर में बस इतना ही। देखते रहिए First Byte dot TV.